Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bsc 2nd semester की, ठीक है, Bsc 2nd semester फर्स्ट ईयर वाले, ठीक है, फर्स्ट ईयर का Bsc 2nd semester की बात करेंगे। इसमें हमारा सब्जेक्ट कौन सा है? Zoology, ठीक है, Zoology. Zoology का पहला क्वेश्चन है आपके सामने, इसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी कार्बोहाइड्रेट के रासायनिक संगठन एवं आणविक संरचना का वर्णन कीजिए, ये हमारा क्वेश्चन है। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। और किसी भी वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। और साइट, इसकी साइट है W W dot paper hacker dot com, paper hacker dot com. यहाँ पर जाकर आपको सभी मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। जब आप सर्च बार में जाओगे, इसको सर्च करोगे W W dot paper hacker dot in, तो यहाँ पर जाके आपको डॉट कॉम सभी जो भी जितना भी मटेरियल है सभी यहाँ से आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन की। कार्बोहाइड्रेट के रासायनिक संगठन एवं आणविक संरचना का वर्णन करना है। क्या करना है? पहला क्वेश्चन है आपका कार्बोहाइड्रेट्स, केमिस्ट्री में पढ़ा था आपने, कार्बोहाइड्रेट्स के रासायनिक संगठन मतलब ये किस किस से मिलके बना है, क्या कंपोजिशन है इसका, ये बताना है, एवं आणविक संरचना का वर्णन करना है, ठीक है। तो पहले हमें क्या पढ़ना होगा कि कार्बोहाइड्रेट्स का रासायनिक संगठन, ठीक है, कौन कौन से परमाणुओं से मिलकर ये बना होता है, वो कौन कौन से बॉन्ड द्वारा आपस में कनेक्ट रहते हैं, ये सभी हमको देखना है। तो चलिए आंसर की बात करें। कह रहा है यह कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के यौगिक हैं। किसके यौगिक हैं? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के यौगिक हैं। कौन? कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। इन्हें कार्बन के हाइड्रेट्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इन्हें कार्बन के हाइड्रेट्स भी कहते हैं, क्योंकि इनमें हाइड्रोजन व ऑक्सीजन उसी अनुपात में होता है जिसमें ये पानी में पाए जाते हैं। किस अनुपात में होता है? जैसे अगर हम पानी की बात करें एच टू ओ, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितना होगा? दो, और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होगा? एक। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है? दो अनुपात एक, और यही किसमें होता है? वाटर में होता है, ठीक है। तो यही अनुपात आपका किसमें पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट में पाया जाता है। कह रहा है इनको शर्करा के यौगिक कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? शर्करा के यौगिक कहते हैं, क्योंकि यह या तो शर्करा होते हैं या शर्करा के बहुलक। क्या होते हैं? या तो आपके शर्करा होंगे या शर्करा के पॉलीमर होंगे। क्या होंगे? पॉलीमर, ठीक है, बहुलक। छोटे छोटे अणु मिलकर जब एक बहुत बड़ा अणु बनाते हैं उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? पॉलीमराइजेशन कहते हैं, ठीक है। तो उस, और जो यौगिक बनता है उसे हम क्या कहते हैं? पॉलीमर कहते हैं, ठीक है। जैसे आपका ग्लूकोज हो गया, शर्करा, स्टार्च, ग्लाइकोजन, सेलुलोज, ये सभी क्या हैं इसके एग्जाम्पल हैं, किसके? कार्बोहाइड्रेट्स के, ठीक है। सेलु-, ग्लूकोज, शर्करा एवं स्टार्च।
के बाद कह रहा है जैसे प्रोटीन, कहाँ गया, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट्स फूड और ड्रिंक्स के तीन न्यूट्रिएंट्स हैं। क्या है? तीन मुख्य न्यूट्रिएंट्स हैं। कौन कौन से? प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट्स। ये हमें फूड में लेने ही लेने होते हैं, ठीक है। डेली रिक्वायरमेंट होती है इनकी हमारे बॉडी के लिए। तो ये तीनों क्या है? ड्रिंक या फूड, ठीक है, भोजन के तीनों के ऐसे मुख्य न्यूट्रिएंट्स हैं, मुख्य अवयव हैं, इनको हमें लेना है, लेना ही लेना है, ठीक है। अगर हम ये नहीं लेंगे तो हमारी बॉडी में एनर्जी नहीं होगी और हम किसी कार्य को अच्छे से नहीं कर पाएंगे। ग्लूकोज या ब्लड शुगर बॉडी की सेल्स के मेन एनर्जी सोर्स हैं। कौन? ग्लूकोज या ब्लड शुगर। तो ये दोनों क्या है, आपके बॉडी में जितनी भी सेल्स होती हैं उनको ऊर्जा प्रोवाइड करते हैं ये, ठीक है। इनसे ही हमें बॉडी के सेल्स को ऊर्जा मिलती है। कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। सबसे अधिक मात्रा में पृथ्वी पर कार्बोहाइड्रेट ही पाया जाता है, ठीक है। ये भोजन के मौलिक घटक हैं। क्या है? भोजन के मौलिक घटक। सबसे ज़्यादा भोजन में हमारा कार्बोहाइड्रेट ही पाया जाता है और ये इंस्टेंट एनर्जी देता है, ठीक है। इसको अगर आप लोगे भोजन के रूप में तो आपको तुरंत एनर्जी प्रोवाइड करता है। ऊर्जा के मुख्य स्रोत हैं। यह जीवों की संरचना तथा न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल के निर्माण में भाग लेते हैं, ठीक है। किसमें? जीवों की संरचना और न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड आपका आरएनए हो सकता है और डीएनए, ठीक है, डीएनए, इन दोनों में, दोनों के निर्माण में ये भाग लेते हैं, ठीक है। इसके बाद कह रहा रासायनिक संगठन। ये अभी हमने देखा था कि आपका जो कार्बोहाइड्रेट है उनकी रासायनिक संगठन क्या है। अब हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट। अब तक हमने जाना था कि क्या होते हैं, सोर्स क्या है, कौन कौन से इसके एग्जाम्पल हैं। अब हमें पढ़ना है रासायनिक संगठन, ठीक है, केमिकल कॉम्पोजिशन। तो कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में होता है। इनका अनुपात क्या होता है? एक अनुपात दो अनुपात एक अनुपात, ठीक है, एक दो एक, कार्बन एक, उसके बाद क्या है आपका हाइड्रोजन, फिर क्या है आपका ऑक्सीजन। कार्बन कितना होगा एक, तो हाइड्रोजन कितना होगा दो, और वहीं ऑक्सीजन कितना होगा एक। तो इनका अनुपात क्या होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात वन टू वन होता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। आपसे ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है कि कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है, तो क्या लगाना है आपको वन टू वन, ठीक है, के अनुपात में होते हैं। इसकी संरचना को C N H two O का होल एन, ठीक है। यहाँ पर ये जो नंबर है ये नंबर ऑफ कार्बन है, क्या है? नंबर ऑफ कार्बन, यानी कि कितने यहाँ पर कार्बन के एटम है प्रेजेंट है, दो चार छः आठ, वही यहाँ पर होंगे, ठीक है। एन जितने नंबर ऑफ कार्बन यहाँ पर होंगे वही यहाँ पर होंगे, ठीक है। उसी से इसको पूरे को मल्टीप्लाई करनी है। या क्या हो सकता है आपका C N H two N और ओ एन। अब इस ये एच टू एन है, इसकी मल्टीप्लाई एन से करोगे तो क्या हो जाएगा, टू एन हो जाएगा, और यहाँ पर ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, केवल एन। तो ये भी इसी का सूत्र है, C N H two N और ओ एन द्वारा सूत्र को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो ये कार्बोहाइड्रेट का सूत्र किस द्वारा प्रदर्शित करते हैं, C N H two N N, या आप क्या लिख सकते हो, सी एन एच टू ओ का होल एन। इससे हम कार्बोहाइड्रेट के सूत्र को प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक है। कह रहा है रासायनिक रूप से कार्बोहाइड्रेट पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड कौन से होते हैं, कार्बोहाइड्रेट और पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड। पॉलीहाइड्रोक्सी का मतलब होता है कि बहुत सारे OH ग्रुप लगे हों, ठीक है, बहुत सारे OH ग्रुप लगे हों और साथ ही में क्या हो, उस पर एक CHO ग्रुप लगा हो, ठीक है। तो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन्स, ठीक है, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन या पॉलीमर होते हैं, कीटोन या पॉलीमर होते हैं। इसका अर्थ है कि इनमें कार्बोनिल या कार्बो कार्बन ऑक्सीजन, कार्बन ऑक्सीजन समूहों के अतिरिक्त अनेक हाइड्रोक्सिल या एल्कोहलीय समूह भी होते हैं। किसके अलावा, कार्बन और कार्बन ऑक्सीजन के अलावा इनमें क्या क्या होता है, हाइड्रोक्सिल या एल्कोहलीय, जिसे हम OH ग्रुप कहते हैं, ठीक है, ये भी इसमें क्या होता है, प्रेजेंट रहता है। कह रहा कार्बन चैन के सिरे पर उपस्थित कार्बोनिल ग्रुप के होने पर इसे एल्डिहाइड ग्रुप, क्या कहते हैं, एल्डिहाइड ग्रुप, और चैन के मध्य में होने पर इसे कीटोन ग्रुप कहते हैं, जिसे हम सी डबल बॉन्ड ओ से प्रदर्शित करते हैं। अब ये जो आपका सी एच ओ ग्रुप है, ये अगर कार्बन के सबसे फर्स्ट जो हम पढ़ रहे हैं कार्बोहाइड्रेट, उसमें सबसे अगर पहले होगा, ठीक है, सिरे पर होगा, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे एल्डिहाइड ग्रुप, ठीक है, जो हम क्या लिखते हैं सी एच ओ। और अगर यही पहले कार्बन को छोड़कर आपका दूसरे कार्बन पे हो सकता है, तीसरे, चौथे, पांचवें, ठीक है, जब इस कार्बन पे होगा, ठीक है, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें, इनमें से किसी कार्बन पर अगर आपका लगा होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहते हैं कीटोन ग्रुप। क्या कहते हैं, कीटोन ग्रुप कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, एल्डिहाइड कब होता है और कीटोन कब होता है। एल्डिहाइड कब होगा, जब पहले कार्बन पर लगा होगा सी एच ओ ग्रुप, और कीटोन कब होगा, जब पहले कार्बन को छोड़कर, ठीक है, चैन के मध्य में, चाहे दूसरे पर हो, तीसरे पर हो, किसी पर हो, तो उसको क्या कहते हैं, वो आपका हो जाता है कीटोन ग्रुप, ठीक है। एल्डिहाइड समूह वाले कार्बोहाइड्रेट को एल्डोज और कीटोन ग्रुप वाले को कीटोज कहते हैं। जो हमारा एल्डिहाइड समूह होता है, ठीक है, सी एच ओ, इसमें एक कार्बन जो हमारा, जो आपका क्या होता है कार्बोहाइड्रेट, जिसमें एल्डिहाइड होता है, उसे हम क्या कहते हैं, एल्डोज कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट होता है, उसमें क्या होगा, पहला ग्रुप आपका एल्डिहाइड, ठीक है, सी एच ओ, तो इसे क्या कहेंगे हम, एल्डोज। और अगर यहीं पर क्या हो जाएगा आपका कीटोन ग्रुप, जिस जो C double O, C double bond O से प्रदर्शित करते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, कीटोन ग्रुप या कीटोज कहते हैं, ठीक है। कीटोन ग्रुप को क्या कहेंगे, कीटोज, और एल्डिहाइड ग्रुप को क्या कहेंगे, एल्डोज। तो ये आपको याद रखना है, कीटोज और एल्डोज। नीचे आपका कुछ दे रखा है, यहाँ पर स्ट्रक्चर दे रखे हैं, ये आपका क्या हो जाएगा, पहले कार्बन पर लगा हुआ है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका एल्डिहाइड, एल्डिहाइड।
ठीक है, एल्डिहाइड या इसी को कहेंगे एल्डोज, ठीक है, एल्डिहाइड यानी कि ये कार्बन पे लगा हुआ है, फर्स्ट कार्बन पे। इसके आगे बढ़ो और ये मतलब ये वाला या ये वाला दोनों क्या है, सेम है, पहले कार्बन से सी डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है। यहाँ अगर आप इसको देखोगे तो यहाँ पर क्या है, ये भी कार्बन है आपका, ये भी कार्बन है, तो पहले कार्बन पे कुछ नहीं लगा हुआ है, ये दूसरे कार्बन पे लगा हुआ है। कौन से दूसरे कार्बन पे सी डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है। तो अभी हमने पढ़ा था कि जो सिरे वाले कार्बन पे लगा होता है आपका सी एच ओ, उसको हम क्या कहते हैं, एल्डिहाइड। और सिरे वाले को छोड़कर बीच में आपका दूसरे कार्बन पे हो, तीसरे कार्बन पे हो या चौथे कार्बन पे हो, उस पर अगर आपका सी एच ओ लगा है तो वो आपका कौन सा ग्रुप हो जाता है, कीटोन ग्रुप। तो ये आपका ग्रुप कौन सा हो जाएगा, कीटोन, ठीक है, क्या हो जाएगा, कीटोन। और इसी को कहते हैं कीटोज, क्या कहते हैं, कीटोज, सॉरी कीटोज, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कीटोन या कीटोज, जो कि दूसरे कार्बन पे लगा हुआ है आपका सी एच ओ ग्रुप, ठीक है। आणविक संरचना, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर क्या होता है इसका, आणविक संरचना मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो कह रहा है जीवों में कार्बोहाइड्रेट, जितने भी जीवित जीव हैं उनमें कार्बोहाइड्रेट निम्नांकित रूपों में पाया जाता है। कितने, तीन रूपों में पाया जाता है। तो सबसे पहला आपका क्या हो गया, मोनोसैकेराइड, ठीक है, इसके तीन रूप होते हैं, मोनोसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मोनोसैकेराइड, ठीक है, दूसरा क्या होता है आपका ओलिगोसैकेराइड एंड थर्ड होता है आपका पॉलीसैकेराइड। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर एक मोनोसैकेराइड की, ठीक है, किसकी, मोनोसैकेराइड की, जो कि जीवित जीवों में पाया जाने वाला सबसे पहला आपका क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। तो ये सरल शर्कराएं हैं, क्या है, सिंपल शर्कराएं होती हैं आपकी, इनमें केवल एक एल्डिहाइड या कीटोन होता है। कितना होगा, केवल एक आपका या एल्डिहाइड ग्रुप लगा होगा, C double bond O single bond H, ये पहले कार्बन पे होगा। या आपका क्या होगा, एक ही इनमें कीटोन लगा होगा, फर्स्ट कार्बन ये सेकंड कार्बन, इस तरह से। तो एक ही इनमें एल्डिहाइड होगा ग्रुप या एक इनमें क्या होगा, कीटोन होगा, ठीक है। तो ये सिंपल शर्कराएं होती हैं, ठीक है, सरल शर्कराएं होती हैं। कह रहा है ये अन्य कार्बोहाइड्रेट के संरचनात्मक मोनोमर हैं। क्या है, अन्य कार्बोहाइड्रेट के संरचनात्मक मोनोमर हैं, मतलब उनके प्राथमिक संरचनाएं हैं। अगर इन्हीं को ज़्यादा मिला देंगे तो क्या हो जाएंगे, ये पॉलीसैकेराइड बन जाएंगे, ओलिगोसैकेराइड बन जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, मोनोमर है, ठीक है। दूसरा आपका दे रखा ओलिगोसैकेराइड, कह रहा है इनमें दो या दो से अधिक मोनोसैकेराइड अणु, क्या, दो या दो से अधिक मोनोसैकेराइड अणु ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा जुड़े रहते हैं। अब ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड क्या होता है, जो जब पहला मान लो ये हमारा क्या है, पहला मोनोसैकेराइड ए, ये हमारा बी क्या है, सेकंड मोनोसैकेराइड, ये ए क्या है आपका मोनोसैकेराइड का पहला अणु, दूसरा बी क्या है मोनोसैकेराइड का दूसरा अणु, जिस बंध द्वारा ये जुड़े रहते हैं उसी को हम कहते हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। क्या कहते हैं, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, जिससे ये आपस में कनेक्ट रहते हैं। इनमें मोनोसैकेराइड की अणु संख्या कम से कम कितनी हो सकती है? कम से कम 20 होती है। कितने? 20 मोनोसैकेराइड आपस में मिलते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं? कम से कम लगभग 19, 17, 18। तो ये आपके क्या कहलाते हैं? ओलिगोसैकेराइड कहलाते हैं, ठीक है। इनमें लिंकेज कौन सा होता है ये आपको ध्यान रखना है। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा ये बंधे रहते हैं, ठीक है। तो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज इनमें पाया जाता है। कह रहा है डाइसैकेराइड जीवों में सबसे अधिक होते हैं, डाइसैकेराइड या ओलिगोसैकेराइड, ठीक है, एक ही बात है। तो ये जो है जीवों में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं आपके कौन से? ओलिगोसैकेराइड या डाइसैकेराइड। ये आपको ध्यान रखना, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि जीवों में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला सैकेराइड कौन सा है, तो आपको क्या बताना है? ओलिगोसैकेराइड, ठीक है। थर्ड अगर हम बात करें, थर्ड आपका आ जाता है पॉली, पॉलीसैकेराइड। तो कह रहा है पॉलीसैकेराइड में 20 से अधिक अर्थात 100 से हजारों मोनोसैकेराइड होते हैं। कितने? अभी हमने ओलिगोसैकेराइड में पढ़ा था कि लगभग 20 हो सकते हैं। कितने? 20, ठीक है। और मोनोसैकेराइड में कितना होता है? केवल एक ही आपका शर्करा होता है, साधारण शर्करा होती है। तो इसमें पॉलीसैकेराइड में 20 से अधिक अर्थात 100 से हजारों मोनोसैकेराइड हो सकते हैं। कितने? 100 से हजारों मोनोसैकेराइड होते हैं जो कि आपस में एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और उसी बॉन्ड को हम क्या कहते हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहते हैं। कह रहा पॉलीसैकेराइड नेचर में प्रेजेंट यूबिक्वाइटस पॉलीमर होते हैं। ये प्रकृति में पाए जाने वाले यूबिक्वाइटस पॉलीमर्स होते हैं। मोनोसैकेराइड ग्लाइकोसिडिक लिंकेज करके पॉलीमर बनाते हैं, ठीक है। मोनोसैकेराइड ग्लाइकोसिडिक लिंकेज करके यानी कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा आपस में बंध के क्या बनाते हैं? पॉलीमर बनाते हैं, ठीक है। पॉलीसैकेराइड का मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर लीनियर या हाईली ब्रांच्ड हो सकता है। कैसा हो सकता है? या तो आपका लीनियर हो सकता है या हाईली ब्रांच, ठीक है। इसमें क्या होंगी? कुछ इस तरह से ब्रांचें लगी होंगी, ठीक है, कुछ इस तरह से यहाँ ये आपस में जुड़े रहेंगे एक दूसरे से, ठीक है। तो ये ब्रांच हो सकता है या लीनियर हो सकता है आपका। एवं कह रहा है होमोपॉलीसैकेराइड या हेटेरोपॉलीसैकेराइड बनाता है। क्या बनाएगा? ब्रांच या लीनियर हो सकता है। और ये बनाता क्या है? या तो आपका होमोसैकेराइड पॉलीसैकेराइड बनाएगा या आपका क्या बनाएगा? हेटेरोपॉलीसैकेराइड बनाता है। तो ये तो हो गया आपका कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट कह रहा है मोनोसैकेराइड की संरचनात्मक विशेषता। अब हमें क्या पढ़ना है? मोनोसैकेराइड की संरचनात्मक विशेषता पढ़नी है कि जो मोनोसैकेराइड होते हैं हमारे, उनकी संरचनात्मक विशेषताएं क्या क्या हैं, इनको हम जानेंगे, ठीक है। मोनोसैकेराइड की संरचनात्मक विशेषताएं, ठीक है, क्या है? स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज ऑफ मोनोसैकेराइड। तो सबसे पहले अगर हम बात करें नंबर एक, कह रहा है एल्डोज तथा कीटोज रूप, एल्डोज तथा कीटोज रूप, ठीक है। L, C H O group पाया जाएगा जो कि फर्स्ट कार्बन पर लगा रहेगा, वो फॉर्म कौन सी होती है आपकी? एल्डोज। फर्स्ट कार्बन को छोड़कर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ पे किसी कार्बन पे सी डबल बॉन्ड ओ लगा रहा हो या सी एच ओ ग्रुप लगाओ तो उसको हम कहते हैं कीटोज रूप, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कार्बोहाइड्रेट में मोनोसैकेराइड मुख्यतः।
छह कार्बन परमाणु वाले हेक्सोज शर्करा अणु संरचनात्मक एकक या मोनोमर्स होते हैं। कैसे होते हैं? एकक या मोनोमर्स होते हैं, ठीक है। एकक होंगे मतलब सिंगल होंगे, दो या तीन आपस में नहीं लगे रहे होंगे, ठीक है। इसके बाद कह रहा है एल्डोज तथा कीटोज रूप में पाए जाते हैं। तो ये किस रूप में पाए जाएंगे आपके? एल्डोज या कीटोज रूप में। कब? जब एकल श्रृंखला, एकक श्रृंखला होगी या मोनोमर्स होंगे तब, ठीक है। एक से अधिक आपस में लिंक नहीं होंगे, ये आपको ध्यान रखना। इन्हें एल्डोहेक्सोज या कीटोहेक्सोज कहते हैं। इनको क्या कहेंगे? एल्डोहेक्सोज या कीटोहेक्सोज, क्योंकि इसमें छह कार्बन होते हैं और क्या लगा रहा लगा रहा होता है आपका सी एच ओ ग्रुप लगा होता है, ठीक है। इसलिए इनको क्या कहते हैं? एल्डोहेक्सोज या कीटोहेक्सोज कहते हैं। कह रहा है एल्डोज में carbon double bond oxygen group श्रृंखला के पहले कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है। किसमें जुड़ा होता है? भी जो आपका एल्डोज होता है उसमें कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, अभी देखा था भाई ये कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन कहाँ होता है? पहले कार्बन से लगा होता है, ठीक है। किसमें? एल्डोज में। तो उसको हम क्या कहेंगे? एल्डोज। किंतु कीटोन में यह किसी अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है। कीटोन में आपका ये क्या होता है? किसी दूसरे कार्बन परमाणु से लगा होता है, चाहे वो आपका दूसरा कार्बन हो या वो आपका तीसरा कार्बन हो, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका कीटोज ग्रुप हो जाता है। ये सभी कार्बन एटम्स पर जितने आपके कार्बन एटम बचे हुए हैं चार पांच, उन पे क्या होता है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है, जिसको हम क्या कहते हैं? OH। अन्य सभी कार्बन से आपका OH ग्रुप लगा रहता है। इसी कारण कार्बोहाइड्रेट को पॉलीहाइड्रोक्सिल कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉलीहाइड्रोक्सिल, यानी कि इसमें बहुत सारे OH ग्रुप पाए जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे OH ग्रुप पाए जाते हैं, पांच के आसपास, ठीक है, पांच ही होते हैं। ये आपको दे रखा है ग्रुप, एल्डिहाइड होगा या कीटोन होगा। तो यहाँ पर देखो ये आपका पहला कार्बन है, ये दूसरा कार्बन, ये तीसरा, और इसी तरह से आपका चौथा, पांचवा और छठा, ठीक है। बहुत सारे कार्बन आपस में कनेक्ट रहते हैं। तो पहले कार्बन की अगर हम बात करें तो पहले कार्बन पे कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और इसी से क्या लगा हुआ है आपका हाइड्रोजन। जब ये कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन आपका फर्स्ट कार्बन पे पाया जाता है या सिरे वाले कार्बन पे पाया जाता है तो इस वाले ग्रुप को हम क्या कहते हैं? एल्डोज ग्रुप। क्या कहते हैं? एल्डोज ग्रुप। अब इसमें क्या होता है, जब यही ग्रुप आपका कहाँ रहे, पहले कार्बन को छोड़कर, कहाँ, पहले कार्बन को छोड़कर आपका दूसरे कार्बन पे हो सकता है, तीसरे कार्बन पे, चौथे, पांचवें कार्बन पे हो सकता है। तो इस वाले ग्रुप को हम क्या कहते हैं? कीटोन ग्रुप कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? कीटोन ग्रुप। तो ये एल्डो एल्डिहाइड ग्रुप और कीटोन ग्रुप, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एल्डिहाइड कब होगा? जब पहले कार्बन नंबर पे आपका कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा होगा, और कीटोन कब होगा? जब दूसरे वाले कार्बन पे आपका कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा रहा होगा, ठीक है। तो वो हमारा क्या कहलाता है? कीटोन कहलाता है। सेकंड है आपका त्रिविम समावयवता, जिसे हम ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिविम समावयवता, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। ये आपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा होगा, जितने भी समावयवताएं हैं इनको सबको एक एक करके डिस्कस किया है, ये आपने वहाँ पढ़ लिया होगा तो ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ज्योमेट्रिकल आइसोमर्जिज्म, इनमें एक या एक से अधिक, कितना, एक या एक से अधिक असिमेट्रिक कार्बन परमाणु होते हैं। ये असिमेट्रिक कार्बन परमाणु क्या होता है, किसी कोई कार्बन जिसपे चारों एटम्स या ग्रुप डिफरेंट डिफरेंट अगर होते हैं तो उस कार्बन परमाणु को हम कहते हैं एसिमेट्रिक। क्या कहते हैं, उस कार्बन परमाणु को हम कहते हैं एसिमेट्रिक, ठीक है। ये कार्बन है मान लो, इस पे जितने भी एटम लगे होंगे, यहाँ पर ए लगा है, यहाँ बी लगा है, यहाँ सी और यहाँ डी, तो इस वाले कार्बन से लगे चारों एटम्स और ग्रुप आपके कैसे डिफरेंट है। मान लो यहाँ लगा दिए मैंने, ये कार्बन है, इस पे ए और ए और बी और सी लगा दिया, तो यहाँ पर दो तो सेम है लेकिन दो डिफरेंट है, ठीक है। तो ये कार्बन कैसा होगा आपका, सिमेट्रिक, सिमेट्रिक, और ये कैसा हो जाएगा आपका, एसिमेट्रिक, ठीक है। किसी कार्बन परमाणु से चारों एटम्स और ग्रुप अगर डिफरेंट है तो वो कैसा हो जाता है आपका, एसिमेट्रिक। तो यही है, अधिक क्या होता है, एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु होते हैं, ठीक है। कितने, एक या एक से अधिक एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु होते हैं। इनको कायरल कार्बन परमाणु भी कहते हैं, उसी को क्या कहते हैं, कायरल कार्बन परमाणु भी कहते हैं। किसको, जो एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु होता है, ठीक है। कह रहा है इसके अलावा इसके कारण आपका मोनोसैकेराइड अणु दो समावयवी रूपों में पाया जाता है। जो आपका मोनोसैकेराइड होता है वो दो समावयवी रूपों में पाया जाता है, ठीक है। समावयवी रूपों में पाया जाता है, मतलब कि समावयवी रूप वो प्रदर्शित करता है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होगा, लेकिन अगर हम उसके स्ट्रक्चरल फार्मूला की बात करें, स्ट्रक्चरल फार्मूला ये आपका कैसा हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं समावयवी, एक दूसरे के समावयवी, मतलब उनमें जो अवयव है वो तो समान है, लेकिन उनका स्ट्रक्चर कैसा है, अरेंजमेंट कैसा है, वो डिफरेंट है, ठीक है। तो वही क्या कहलाता है आपका, समावयवी कहलाता है। तो ये क्या होते हैं, दो समावयवी रूपों में पाए जाते हैं, जिन्हें डी समावयवी अथवा एल समावयवी कहते हैं। डी समावयवी या एल समावयवी, जहाँ डी आपका क्या होता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी और एल क्या होता है आपका लीवो रोटेटरी, क्या होता है लीवो रोटेटरी होता है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ रखना है, डी और एल। इसको सरलतम एल्डोज ग्लिसरल्डिहाइड की आणविक संरचना से समझ सकते हैं। कौन सी संरचना से, एल्डोज, एल्डोज ग्लिसरल्डिहाइड की आणविक संरचना से हम इसको समझ सकते हैं। किसको, ये आपका है त्रिविम समावयवता को, ठीक है। के बाद कह रहा मोनोसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट की आणविक संरचना को खुली श्रृंखला तथा खुली श्रृंखला या चक्रीय वलयी श्रृंखला, चक्रीय या वलयी संरचना, ठीक है। चक्रीय मतलब जो रिंग टाइप फॉर्मेशन होता है उसको हम कहते हैं चक्रीय, ठीक है, या वलयी संरचना।
द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। बलई घोल में, बलई घोल में पाँच या अधिक कार्बन परमा, कार्बन परमाणु वाले मोनोसैकेराइड मुख्यतः चक्रीय रूप में होते हैं। कौन से रूप में होते हैं? चक्रीय। अब इसी चक्रीय रूप को हम कहते हैं पायरेनोज। क्या कहते हैं? पायरेनोज कहते हैं। कह रहा है चक्रीय संरचना में कार्बोहाइड्रेट का कार्बोनिल ग्रुप चैन के एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप के ऑक्सीजन से कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है। क्या बनाता है? अब यही आपकी जो चक्रीय संरचना है, इसमें कार्बोहाइड्रेट का कार्बन, कार्बोनिल ग्रुप, कौन सा? Carbonyl group, C double bond O वाला, चैन के एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप के ऑक्सीजन से एक कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। किस तरह से बनाता है? यहाँ पर अगर हम बात करें चैन, इसका कोई भी कार्बन है, ठीक है, एक कार्बन। अब ये क्या करेगा? चक्रीय यौगिक का बना, बनाएगा किसी दूसरे कार्बन के सीओ वाले ग्रुप से, इस तरह से एक चक्रीय यौगिक बना लेता है, ठीक है। ये आपको दिख रहा है, इस तरह से इसमें कार्बन प्रेजेंट है और ये क्या करेगा? सीओ ग्रुप वाले कार्बन ऑक्सीजन ग्रुप से क्या करेगा? पहले चाहे वो पहला कार्बन हो या दूसरा कार्बन हो, इससे इस तरह की एक रिंग बना लेता है, ठीक है। तो फिर इसी को हम कहते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। ये जो बॉन्ड बनता है ये आपका कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। कह रहा है डी ग्लूकोज गुलित अवस्था में, गुलित अवस्था में हेमी एसिटल अवस्था में, गुलित अवस्था में हेमी एसिटल अवस्था में होता है। कह रहा है इस अवस्था में ग्लूकोज के पाँच कार्बन पर पाया जाने वाला O H group carbon one carbon के एल्डिहाइड ग्रुप से संयोग कर लेता है। अब देखो जो आपका डी ग्लूकोज होता है, ठीक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी जो ग्लूकोज होता है वो गुलित अवस्था में हेमी एसिटल अवस्था में पाया जाता है। और इस अवस्था में क्या, कार्बन नंबर फाइव पर जो कार्बन आपका पांच होता है उस पर पाया जाने वाला OH ग्रुप जो होता है वो पहले कार्बन के एल्डिहाइड से, किससे, पहले कार्बन के एल्डिहाइड ग्रुप से संयोग कर लेता है। क्या कर लेता है? संयोग कर लेता है। मान लो ये आपका कार्बन कौन सा है, पांचवा कार्बन है, ठीक है, और ये आपका कौन सा है ऊपर, ये कार्बन नंबर वन है। तो पहले और पांचवें कार्बन के एल्डिहाइड्स के ऑक्सीजन से इस तरह से संयोग कर लेता है, ठीक है, और इसी को हम कहते हैं ऑक्सी ऑक्सीजन रिंग, ठीक है, ऑक्साइड रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है यहाँ पर। ये हो गया। कह रहा ग्लूकोज की इस प्रकार बनी चक्रीय संरचना दो समावयवी रूपों में मिलती है। तो ये संरचना आपको दो समावयवी रूपों में देखने को मिल सकती है, डी और एल। इन्हें अल्फा व बीटा द्वारा प्रदर्शित करते हैं। जो डी और एल फॉर्म थी आपकी, इसमें से हमने इसको क्या किया, इसमें क्या बना दिया आपका, ये कोवेलेंट बॉन्ड बन गया था, ठीक है, फर्स्ट और फिफ्थ कार्बन के बीच में, फर्स्ट और फिफ्थ कार्बन के बीच में जो कोवेलेंट बॉन्ड बना था ऑक्सीजन और कार्बन कार्बन के बीच में, तो उसको हम, उसको दो अवस्थाओं में प्रदर्शित किया जा सकता है, कौन सा, अल्फा और बीटा द्वारा। कह रहे इस प्रकार के शर्करा वलयों को यानी कि रिंग को पायरेनोज कहते हैं। क्या कहते हैं? इस प्रकार की शर्कराज को पायरेनोज कहते हैं, ठीक है। तो ये पायरेनोज वाली कहानी आपको याद रखना है। चक्रीय श्रृंखला को हम पायरेनोज कहते हैं।
इसके बाद कुछ एल्डिहाइड में वलय पाँच कार्बन एटम की होती है। कितने कार्बन एटम की होती है? पाँच कार्बन एटम की होती है, ठीक है। केमिस्ट्री में हमने पढ़ा था पाँच कार्बन एटम वाले वलय को हम क्या कहते हैं? अराइबिनोज कहते हैं, जिसमें पाँच कार्बन पाए जाते हैं, जिन्हें फ्यूएनोज क्या कहते हैं? जिन्हें फ्यूरेनोज कहते हैं, फ्यूरेनोजेस कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्यूरेनोजेस। पाँच कार्बन वाली रिंग को, ठीक है, पाँच कार्बन वाली रिंग को क्या कहते हैं? फ्यूरेनोजेस कहते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, ये कार्बन है आपका क्या लगा हुआ ओ एच, ऊपर क्या लगा हुआ आपका सी एच ओ, नीचे क्या लगा हुआ आपका सी एच टू ओ एच। तो ये क्या हो जाएगा आपका डी ग्लिसरल्डिहाइड। क्या हो जाएगा? डी ग्लिसरल्डिहाइड, यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है। ये क्या करेगा? प्लेन पोलराइज लाइट को डेक्स्ट्रो रोटेटरी कर देगा, ठीक है, दाईं ओर घुमा देगा, ठीक है। किधर घुमा देगा? क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज घुमा देगा, ठीक है, दाईं ओर इस तरह से। मान लो यहाँ से आपका चलेगा कुछ इस तरह से आप घूमते हुए चले जाओगे, तो ये क्या हो जाएगा? क्लॉकवाइज, ठीक है, दाईं ओर घुमा रहा है। इसकी अगर हम बात करें, ये भी इसी का रूप है। इसमें क्या हुआ? हाइड्रो ऑक्सीजन यहाँ से यहाँ आ गया, ठीक है, यानी कि जो ओ एच ग्रुप लगा हुआ है आपका वो उल्टा कर दिया और कुछ नहीं है। तो यहाँ पर देखो, अगर हम यहाँ से बात करें तो ये क्या करेगा? ऑक्सीजन से अगर आप हाइड्रोजन की ओर जाओगे तो ये कुछ उल्टा आपको नजर नजर आएगा, ठीक है, उल्टा घूम रहा है तो उल्टा घूमता है वो क्या होता है? एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, क्या होता है? ए डब्ल्यू, एंटी क्लॉकवाइज। तो इसी को कहते हैं एल ग्लिसरल्डिहाइड। क्या कहते हैं? एल ग्लिसरल्डिहाइड कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है इसमें जो आपका डी, इसमें डी क्या होता है आपका? डेक्स्ट्रो, डेक्स्ट्रोज होता है। क्या होता है? डी फॉर्म जो है वो क्या बताता है? डेक्स्ट्रोज, या कहलाता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी। क्या? डेक्स्ट्रो रोटेटरी, या इसको हम क्या कहते हैं? क्लॉकवाइज, ठीक है, क्या? क्लॉकवाइज, यानी कि जो घड़ी की दिशा में घूमता है, या हम कह सकते हैं दक्षिणावर्त। क्या कहते हैं? दक्षिणावर्त हम इसको कह सकते हैं, ठीक है, दक्षिणावर्त। तथा एल क्या होता है? लीवोज होता है, या इसको हम कहते हैं लीवो रोटेटरी। क्या कहते हैं? लीवो रोटेटरी, जो आपका क्या होता है? वामावर्त, इसको क्या कहते हैं? वामावर्त कहते हैं, ठीक है, हिंदी में। अवस्था में अवस्था को प्रदर्शित करता है एल और डी, दक्षिणावर्त और वामावर्त अवस्थाओं को प्रदर्शित करता है। एल फॉर्म पोलराइज्ड प्रकाश की किरणों को एंटी क्लॉकवाइज, जो हमारी एल फॉर्म होती है वो एंटी क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी की अपोजिट दिशा में, अ, क्या करती है? घुमा देती है या बाईं ओर घुमा देती है। तथा टी फॉर्म किरणों को क्लॉकवाइज दिशा में यानी कि दाईं ओर, जैसे अभी हमने देखा था यहाँ पर, तो वो क्या करता है? डी फॉर्म दाईं ओर यानी कि घड़ी की दिशा में घुमा देती है, ठीक है, रोटेट करता है। नंबर थर्ड कह रहा है चक्रीय समावयवता यानी कि साइक्लिक आइसोमर्जम। तो साइक्लिक आइसोमर्जम क्या होती है ये आप और देख लो, और यहाँ से आपका ये क्वेश्चन पहला कंप्लीट हो जाएगा।
तो चक्रीय श्रृंखला की अगर हम बात, चक्रीय समावयवता की अगर हम बात करें साइक्लिक आइसोमर्जम की, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मान लो जैसे ऊपर आपको दिया था सेम वैसा ही दे रखा है, यहाँ पर सी एच ओ है, ओ एच लगा हुआ है, C H two O H group लगा हुआ है। तो ये क्या है आपका डी ग्लिसरल्डिहाइड, जैसे कि ऊपर हमने पढ़ा था, क्या था, D glyceraldehyde. Types of D aldose, ये क्या है, डी एल्डोज का ही एक प्रकार है। किसका, डी एल्डोज का प्रकार है। क्यों? क्योंकि पहले कार्बन पे ही आपका सी एच ओ ग्रुप लगा हुआ है। पहले कार्बन पे क्या लगा हुआ है आपका सी एच ओ ग्रुप। जहां पहले कार्बन पे अगर आपका सी एच ओ ग्रुप आ जाए तो वो अवस्था क्या कहलाती है आपकी, एल्डोज कहलाती है। क्या कहलाती है, एल्डोज कहलाती है। तो ये डी एल्डोज का एक प्रकार है। किसका प्रकार है, डी एल्डोज का। ये कार्बन फर्स्ट है, ये सेकंड और ये थर्ड कार्बन है, ये फोर्थ कार्बन है। आगे अगर हम देखें तो कह रहा है टाइप्स ऑफ डी कीटोज, किसका, कीटोज। तो कीटोज में हमने क्या पढ़ा था कि पहले कार्बन को छोड़कर दूसरे कार्बन पे, तीसरे कार्बन पे आपका सी डबल ओ ग्रुप लगा हो तो उसको हम क्या कहते हैं, कीटो फॉर्म कहते हैं। तो ये आपका क्या है, ये पहला कार्बन जब से सी एच ओ लगा है, दूसरे कार्बन पे क्या लगा हुआ है आपका सी डबल बॉन्ड ओ, और इसी अवस्था को हम क्या कहते हैं, कीटोज कहते हैं। क्या कहते हैं, कीटोज कहते हैं, ठीक है। तो ये तो था आपका आज का पहला क्वेश्चन, कार्बोहाइड्रेट के रासायनिक संगठन एवं आणविक संरचना का वर्णन, जो कि आपने अच्छे से पढ़ लिया है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching.